नमस्कार दोस्तों, आज मैं जो न्यूज़ आपको देने जा रहा हूँ वो काफ़ी सुखद न्यूज़ भी है और एक चौंकाने वाली न्यूज़ भी हो सकती है। तो जी हाँ, वो न्यूज़ है कि अब BEd वाले भी कॉलेज में professor बन सकते हैं, Phd अनिवार्य नहीं। अब आप सोचेंगे कि ऐसा कैसे पॉसिबल है, क्योंकि अगर कॉलेज में professor बनना है तो नीट क्वालिफाई करना होता है, Phd होना चाहिए, Phd के लिए एमए में 55 परसेंट मार्क्स होना चाहिए। ये तरह तरह के रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। इसके अलावा आपको एक एग्ज़ाम भी क्वालिफाई करना होता है जिसके तहत आप फिर professor बन सकते हैं। लेकिन अभी कुछ इस बारे में कुछ इम्पोर्टेंट विचार विमर्श हुआ है, तो वो हम देखेंगे कंप्लीट डिटेल। तो आइए देख लेते हैं क्या है वो अपडेट्स। तो ये अपडेट किसी एक न्यूज़ पर पेपर में मैंने देखी थी और उसमें बताया था कि यूनिवर्सिटी और कॉलेजों में स्टूडेंट्स के बीच एक्सपर्ट के एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए यूजीसी द्वारा नया फैसला लिया हुआ है। तो ये फैसला यूजीसी ने ले लिया है और मतलब फाइनल डिसीजन ले लिया है और अंतिम रूप अभी बस आना बाकी है, ऑर्डर्स आना बाकी हैं। तो इसके तहत professor और एसोसिएट professor ऑफ प्रैक्टिस जैसे कुछ नए पद तैयार किए जा रहे हैं। तो ये दो तरह के पद तैयार कर रहे हैं। इन पदों पर ऐसे उम्मीदवारों को नियुक्त किया जाएगा जो किसी सब्जेक्ट में स्पेशलिस्ट हैं अथवा जिनके पास एक्सपीरियंस है लेकिन Phd की डिग्री नहीं। तो Phd की डिग्री की अनिवार्यता को अब पूरी समाप्त करने के लिए प्रयास चल रहे हैं और विचार विमर्श चल रहा है। तो इनमें उन कैंडिडेट्स की डिमांड ज़्यादा होगी जो किसी सब्जेक्ट में स्पेशलिस्ट हैं। ज़रूरी नहीं कि उन्होंने Phd किया हो, अगर वो उनको नॉलेज है, स्पेशलिस्ट हैं, तो ऐसे उम्मीदवारों को फिर professor और एसोसिएट professor ऑफ प्रैक्टिस जैसे पदों पर नियुक्ति दी जा सकती है आगे चलकर। तो इसके बारे में यूजीसी द्वारा रिक्रूटमेंट पॉलिसी में परिवर्तन किए जा रहे हैं। उम्मीद है जल्द ही इसकी आधिकारिक घोषणा भी कर दी जाएगी। तो इन पदों पर भर्ती के लिए इस तरह के भर्ती नियमों में बदलाव करने के लिए प्रावधान में संशोधन किया जाएगा। इस बारे में सभी स्तर पर सहमति बन चुकी है और अंततः होगा ये कि केंद्रीय विश्वविद्यालयों में Phd की अनिवार्यता समाप्त कर दी जाएगी। बस फाइनल डिसीजन क्वेश्चन निर्णय आने की देर है और ऐसा हो जाएगा तो वो सारे कैंडिडेट्स जो शिक्षा के क्षेत्र में अपना एक मुकाम हासिल करना चाहते हैं, अब कैरियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए एक और ऑप्शन मिल जाएगा। कई लोग तो ऐसे हैं Phd करना चाहते हैं लेकिन एमए में उनके परसेंटेज थोड़ा सा कम आए तो वो नहीं कर सकते। फिर कई कैंडिडेट्स फाइनेंशियल कंडीशंस की वजह से Phd नहीं कर पाते हैं। तो ये कहीं ना कहीं ज़रूरी नहीं है ना कि जो Phd जिसने Phd नहीं की है वो योग्य ना हो, उसके पास नॉलेज ना हो। तो सरकार इस तरफ ध्यान दे रही है कि अगर नॉलेज है तो Phd बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट नहीं होना चाहिए, एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं होना चाहिए। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ हो सकती है सभी कैंडिडेट्स के लिए। और ऐसा नहीं कि सिर्फ आपके पास फिर स्कूल ही एक ऑप्शन है, आप कॉलेजों के लिए भी, कॉलेजों के बारे में भी सोच सकते हैं एज ए कैरियर। तो फ्रेंड्स, ये अपडेट था और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.